हे गाइस, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं reliance के बारे में, reliance रिटेल के बारे में, जो कि Future group है। देखिए Future group का जो शेयर है लगभग लास्ट minute में Market बंद होने ही वाला था। देखिए ऊपर में हुआ था, लेकिन धीरे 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 पूरा Market गिर चुका था, सही है। लेकिन लास्ट minute में क्या धमाकेदार ऊपर गया, देख सकते हो ऊपर गया। अब देखिए सिंपल सा फंडा है, कोई बहुत बड़ा लॉजिक नहीं है, सही है। अब जब दो इतना याद रखिएगा, शेयर Market में ये लॉजिक कभी भी आपको काम दे सकता है। अगर कोर्ट में किसी ने केस किया, दो पार्टी ने, सही है, और जिसके फेवर में ये केस आएगा, इतना याद रखिएगा, जिसके फेवर में ये केस आएगा उसके स्टॉक के मतलब उसके शेयर के वो में बहुत ज़्यादा उछाल देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा। ये मत सोचिएगा कि कंपनी बहुत ज़्यादा फंडामेंटली मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर दिया कंपनी ने, नहीं नहीं, केवल एक र्यूमर की वजह से। लेकिन यहाँ पर Future group के लिए एक अच्छी खबर है जो आपको पता होना चाहिए। और यहाँ पर देखिए लोगों ने काफ़ी ज़्यादा लॉस देखा है भाई, ये जो सेवेंटी फोर रुपीज़ का स्टॉक है लोगों ने वन सिक्सटी पे खरीद रखा है। तो क्या टाइम आ चुका है एवरेज करने का और माल उठाने का और प्रॉफिट लेके निकलने का? प्रॉफिट तो छोड़िए, कम से कम अपना कैपिटल लेके निकलने का। और reliance का भी क्या हालचाल है वो देखेंगे। तो सिंपल सी खबर है जहां पर आपको बताया जा रहा है कि Amazon not entitled to object can not control. तो Future group ज़्यादातर मुझे लगता है कि Future group को कंट्रोल नहीं कर सकता अमेजॉन, सही है, Future group को कंट्रोल नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पर सीसीआई ने अप्रूवल दे दिया है Future group को, reliance के साथ जो भी डील हुआ था, है कि नहीं, उसके साथ इसने जो है अप्रूवल दे दिया। लेकिन, लेकिन क्या अमेजॉन भाई एक जगह ही अपने हाथ नहीं पसारा था, इतना याद रखिए, पूरे इंडिया में नहीं पूरे देश में अगर हम बोले तो नंबर वन में, समझ रहे हो ना, पूरा वर्ल्ड में नंबर वन अगर कोई बिजनेस चलता है तो अमेजॉन। तो भाई इसको किसी भी तरीके से नकार नहीं सकते। होता क्या है, अब मान लीजिए कि देखिए अगर आप अगर अमीरों के ऊपर केस कर देते हो तो भाई वो किसी तरीके से जीत जाएंगे और गरीब को करना क्या पड़ता है, मरना ही पड़ता है, ज़्यादा ज़्यादा है कि कभी कभी इंसाफ भी मिल जाता है। तो भाई अगर आप केस करोगे तो कुछ भी नहीं होगा, लेकिन जब बड़े लोग केस करेंगे कुछ भी हो, अगर पानी भी आपके कपड़े पर गिर गया, गिर गया ना तो एक्शन लिया जाएगा। तो अमेजॉन वही चीज़ है भाई। तो अमेजॉन अभी देखिए हार नहीं माना है, तीन से चार जगह इसने जो है, आ, कंप्लेन किया है। तो तीन से चारों जगह अगर reliance के जो Future group है वो जीत जाते हैं तो Future group के स्टॉक में लगभग आप लोगों को वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास तेजी देखने को मिल जाएगा। वन हंड्रेड ट्वेंटी मतलब अभी सेवेंटी फोर चल रहा है, Future रिटेल वन ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास जाने की कोशिश करेगा। और यहाँ पर साफ साफ बताया गया, the competition commission of India CCI ने यहाँ पर क्या कर दिया गया, अप्रूवल दे दिया गया। किसके लिए, एक्वाइजेशन के लिए। देखिए एक्वाइजेशन और मर्जर दोनों डिफरेंट है, है कि नहीं। मर्जर होता है तो कंपनी से दूर भागना चाहिए, अगर एक्वाइजेशन होता है तो कंपनी को खरीदने की कोशिश करना चाहिए, सही है। तो एक्वाइजेशन ऑफ रिटेल होलसेल, अब देखिए जो रिटेल बिजनेस है उसके पास काफ़ी सारे डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, तो लगभग सभी को इसने जो है खरीद रखा है। तो यहाँ पर आपको होलसेल, लॉजिस्टिक, वेयर हाउसिंग बिजनेस यहाँ पर आपको बताया जा रहा of Future Group by Reliance Retail Venture, है कि नहीं है। Reliance रिटेल वेंचर की वजह से, अ, जो इसने एक्वायर किया था Future group को, वहाँ पर अप्रूवल दे दिया गया है भाई। तो ये एक मान लीजिए कि पॉजिटिव न्यूज़ है, न्यूज़ है, इतना हम बोल सकते हैं, सही है, पॉजिटिव न्यूज़ है।
फ्यूचर रिटेल के लिए, तो यहाँ पर एक थोड़ी बहुत बोल सकते हैं कि ताकत और दम है Future group में, वो reliance की तरफ जा सकता है। लेकिन Future group ने एक बार ऐसा भी बोला था कि भाई हाँ मैंने अमेज़न के साथ डील किया और मैंने जो है अमेज़न के साथ जो किया वो गलत किया करके, तो इसने एक बार ऐसा भी किया था। इसके वजह से होगा क्या, Future group को कुछ हो जाए ना हो, reliance में भी आपको इम्पैक्ट देखने को देखने को मिल जाएगा। तो इसने कहाँ पर बताया कि भाई इसने जो है ट्विटर में बताया, यहाँ पर देख सकते हैं इसके पास जो भी है, आ, इसके पास देख लीजिए फैशन लाइफस्टाइल है, reliance रिटेल है, जो भी इसने जो है बताया Future group के बारे में, इसने जो है ट्विटर में बताया, सही है, ट्विटर में बताया है, जिसकी वजह से जैसे ही न्यूज़ आई Market में तो यहाँ पर आपको काफ़ी काफ़ी बड़ा तेज़ी देखने को मिल गया। लेकिन अब सबसे बड़ी मुद्दे की बात ये आती है कि भाई ये तो है, आपने जो बोला वो सही है, लेकिन क्या Future group में हमें एवरेज करना चाहिए जो पैसा अटका हुआ है? तो मैं बोलूँगा ना ना, ये गलती करने की कोशिश मत कीजिएगा। भले ही Future group 70 से मान लीजिए कल को 80 हो जाएगा तो अच्छी बात है, लेकिन मैं एवरेज करने को नहीं बोलूँगा। क्यों? क्योंकि ये अभी भी पूरी तरीके से बाहर नहीं आया है। भाई अमेज़ॉन कोई मान लीजिए कि घास चरती भैंस नहीं है जो हम किधर भी डालेंगे तो चला जाएगा, नहीं भाई अमेज़ॉन बहुत बड़ी कंपनी है और एक जगह से इसको अप्रूवल मिला है, अगर दो से तीन जगह से मिल जाएगा तो मैं बोल सकता हूँ कॉन्फिडेंटली। देखिए मेरा कॉन्फिडेंट अलग है, मैं बाकी सारे यूट्यूबर के जैसे मैं नहीं बोलता हूँ कि हाँ भाई जा सकता है, जा सकता है, जा सकता है, नहीं जा सकता, मे बी मे not be. जरूर जब ऊपर चला जाएगा तो बोलूँगा भाई मैंने बोला था, जब नीचे चला गया तो मैं बोलूँगा भाई मैंने तो मे बी मे not भी बोला था, अब नीचे गिर गया आपको भी देखना चाहिए। ऐसा नहीं, मेरा खुद का कॉन्फिडेंस होता है भाई, मैं खुद भी खरीदता हूँ और मैं हर बार बोलता हूँ मैं दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, सौ, दो सौ परसेंट के लिए Market में काम नहीं करता। हाँ समझ गए ना आप, दस परसेंट, बीस percent, forty percent, thirty percent, fifty percent, hundred percent, two hundred percent के लिए मैं Market में काम नहीं करता। मैं Market में काम करता हूँ फाइव थाउजेंड परसेंट के लिए। दम है तो रोक ले, फाइव थाउजेंड परसेंट तो अपने पोर्टफोलियो में आना ही आना है, और नहीं आएगा तो सीधा बात है छोड़ देंगे स्टॉक Market को, सीधी बात है, सही है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि मैं नहीं छोड़ने वाला, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। और बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई तुम फाइव थाउजेंड परसेंट बोल रहे हो, ये दाल भात का कोर थोड़ी है, जिस दिन आएगा उस दिन भी दिखा दूँगा, है कि नहीं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए इंसान कुछ भी कर सकता, जब पूरे पहाड़ को तोड़ सकता अकेला, समझ रहे हो ना, अकेला, तो भाई स्टॉक Market में फाइव थाउजेंड परसेंट क्या कोई बड़ी चीज़ है? पहाड़ तोड़ना बड़ी चीज़ है या फाइव थाउजेंड परसेंट? सही है। तो मैं Future group को आपको मैं लालच नहीं दूँगा कि भाई ये दस परसेंट ऊपर जाएगा तो एवरेज कर लो, नहीं दूँगा, सही है, क्योंकि अभी भी रिस्क है और ज़्यादा यहाँ पर मैं बोलूँगा क्वांटिटी बढ़ाने की कोशिश नहीं करें, जो है रखे रहिए। reliance वैसे भी अभी थोड़ी बहुत तकलीफ़ में है और reliance में भी आप लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। बाकी reliance की कोई दिक्कत नहीं है भाई, reliance को छोड़ दो, ये अलग है। Future group मान लीजिए वो अलग है, अभी के लिए मैं बोल रहा हूँ। reliance को अगर आपने खरीदा तो हंड्रेड परसेंट आप होल्ड ही करना है, इसमें आपको होल्ड ही करना है, ज़्यादा टेंशन लेने वाली, वाली बात नहीं है। मानता हूँ आज के रेट में गिरावट हुई है, वन थाउजेंड हंड्रेड, कभी वन थाउजेंड एट हंड्रेड चला जाता है। लेकिन यही वो स्टॉक है जहाँ पर थोड़ी बहुत कॉन्फिडेंस नजर आती है, नहीं भाई इतना बड़ा बिजनेस कैसे गिर सकता है, नहीं गिर सकता। तो हम यहाँ पर होल्ड तो आराम से कर सकते हैं। देखिए कभी कभी अभी देखते हैं, मानता हूँ कि reliance इंडस्ट्रीज ने लगभग दो महीने हो गए एक परसेंट का भी प्रॉफिट नहीं दिया। और हालांकि मैंने आप लोगों को बहुत सारे ऐसे स्टॉक बताए हैं जहां पर आपने मतलब झटके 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 से प्रॉफिट कर रखा है। लेकिन मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि भाई reliance इंडस्ट्रीज खराब है, गिरावट होती है, अच्छे से अच्छे बिजनेस में गिरावट होती है, तो मैं आपको बोलूँगा reliance इंडस्ट्रीज को होल्ड कीजिए। बाकी जो भी आपके पास रिलेटेड इससे बिजनेस है, अ, Future group के लिए, उसको मैं बोलूँगा क्वांटिटी मत बढ़ाइएगा, एवरेज मत कीजिएगा, ये मेरे तरफ से है। और बाकी आप फिर भी देख सकते हैं क्योंकि ये जो भी प्राइस जंप आपको देखने को मिला ये एक र्यूमर है, समझ रहे हो ना, ट्विटर में ट्वीट किया गया है, हंड्रेड परसेंट गारंटी वाली। देखिए एक होता है हेल्दी, समझ रहे हो ना, अगर हेल्दी अगर आप फिट हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, अगर आप हेल्दी फिट नहीं हो, बलून की तरह हो, बलून की तरह, तो आप कभी भी फट सकते हो, समझ रहे हो ना। तो बलून की तरह अगर फटना है तो कुछ भी हो सकता है, सही है। तो अभी मैं आपको बस इतना ही बोल सकता हूँ, होल्ड करो और कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं रहेगी। हालांकि मैं ज़्यादा ना ही reliance पे फोकस करता हूँ, ना ही reliance के किसी कंपनी पे फोकस करता हूँ। मेरा ये खुद का पर्सनल, आ, बोल सकते हैं एम्पेरिकल है, ये मेरा खुद का एम्पेरिकल है, ऑब्जर्वेशन है, एक्सपीरियंस है, एक्सपेरिमेंट है, ये खुद का है मेरा, जो मैं ना ही reliance पे फोकस करता हूँ, ना ही reliance के किसी कंपनी पे, बस मैं आपको बता दे रहा हूँ, सही है, और कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो, तो आप अपना demat account angel broking open कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपका डीमेट अकाउंट फ्री में ओपन होता है, सही है, धीरे धीरे आप लोगों को नॉलेज भी मिल जाएगा आराम से। और वैसे भी एंजल ज़ीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है, अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, क्या बेचना है, नहीं बेचना है, intraday, future option, short term, long term, ये सब आपको बताया जाता है। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ये ग्रुप में आप लोगों को नॉलेज वगैरह दिया जाता है, ये टिप्स वगैरह दिया जाता है। ये एंजल का है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे ली-, लगता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो भाई डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाओ और जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है।